हेलो स्टूडेंट्स, तो मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में picture_guided_composition करने वाले हैं, जिसमें आपको एग्ज़ाम में एक पिक्चर दी जाएगी, आपके सामने एक पिक्चर आएगी और उस पिक्चर को समझ के आपको एक स्टोरी बना के लिखना है। जैसे अभी स्क्रीन पर आप देख रहे हो, आपको दिख रहा होगा एक कुआँ है और कुएँ में एक फॉक्स यानी, आ, लोमड़ा है। हाँ, क्योंकि ये मेल है इसलिए लोमड़ा, लोमड़ी नहीं है। और ऊपर आपको दिख रहा होगा ही गॉट, ही गॉट यानी बकरा। तो जैसा कि इसमें फॉक्स जो है वो कुएँ में गिर चु-, गिर चुका है और वो बाहर नहीं निकल पा रहा, <clears throat> तो वो हेल्प के लिए गुहार करता है, हेल्प चाहिए उसको। तो जब बाहर बकरा आता है तो जब फॉक्स बकरे को देखता है तो हेल्प के लिए बोलता है कि मेरी मदद कीजिए। तो वो कहता है फिर उस मदद के लिए कि कुएँ का पानी बड़ा मीठा है, ठंडा है, बहुत ही प्यास बुझाने लायक है। मतलब बकरे को वो लालच देता है जिससे कि बकरा इस पानी में आ जाए और जैसे ही बकरा पानी में आएगा मैं इसकी बैक पर यानी पीठ पर पैर रख के ऊपर जंप करके निकल जाऊंगा। ये सब उसका प्री प्लानिंग था। तो इस स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। पहले स्टोरी का आप टाइटल लिखोगे। इस स्टोरी में जो फॉक्स है, लोमड़ा है, वो काफ़ी क्लेवर है, चतुर है। तो हमने स्टोरी का टाइटल लिखा द क्लेवर फॉक्स। क्या टाइटल का नाम दिया? The clever fox. Story शुरू करते हैं। तो स्टोरी शुरू होती है कि वंस, वंस मीन्स एक बार, a fox fell into a well. A fox एक लोमड़ा, fell F E double L, ये सेकंड फॉर्म है किसकी? फॉल की। फॉल माने गिरना। तो एक बार एक लोमड़ा गिर गया इनटू ए वेल, एक कुएं में। He tried again and again to jump out, उसने प्रयास किया बाहर आने का, अगेन एंड अगेन बार बार, टू जंप आउट कूद के बाहर आने का, बट ही फेल्ड, लेकिन वो असफल रहा। तो he tried again and again to jump out but he failed. The well was too deep, कुआं टू माने काफ़ी, डीप माने गहरा था। आफ्टर ए लिटिल वाइल, कुछ समय बाद, ए गॉट पास्ड बाई, वहाँ से एक बकरा गुजरा, अ, निकला। He was thirsty, वो काफ़ी प्यासा था, थर्स्टी मीन्स प्यासा। He looked into the well, उसने कुएं में देखा। He saw a fox in it, उसने उस कुएं में एक लोमड़ा देखा। ही आस्क्ड द फॉक्स, उसने उस लोमड़े से पूछा कि what are you doing there, तुम यहाँ क्या कर रहे हो। द कनिंग फॉक्स रिप्लाइड, उस चतुर चालाक लोमड़े ने रिप्लाई किया कि I am drinking water, मैं पानी पी रहा हूँ। इट इज़ वेरी कूल, ये बहुत ठंडा है। As the goat was thirsty, जैसा कि वो बकरा बहुत ज़्यादा प्यासा था, ही जम्प्ड इनटू द वेल, वो भी कुएं में कूद गया। The fox jumped upon the goat's back, तभी उस लोमड़े ने छलांग लगाई बकरे के पीठ पर, and jumped out of the well, और कुएं से बाहर आ गया।
And it is rightly said, और ये सही कहा जाता है कि लुक बिफोर you leap, छलांग लगाने से पहले देखना चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छी स्टोरी थी। इसको आप नॉर्मली, इसकी लैंग्वेज भी बहुत ईजी है, आप आराम से कर सकते हो। तो लास्ट में आपने बोलना है कि it is rightly said look before you leap, जब छलांग लगाने से पहले देखें ज़रूर। अच्छा, अब आते हैं सेकंड स्टोरी पर। सेकंड स्टोरी में आपको दिख रहा होगा एक दर्जी है, एक हाथी बाहर से सूंड से पानी निकाल के फेंक रहा है। तो इस स्टोरी में होता क्या है, मिसचीफ हर्ट्स, मिसचीफ यानी बुरे काम, हर्ट्स, हर्ट्स माने नुकसान पहुंचाते हैं। अगर आप कोई बुरा काम करते हो तो वो आपको नुकसान पहुंचाता है। इसमें क्या होता है कि a king's elephant was daily taken for a bath in a river. A king's elephant, एक राजा का हाथी, वाज डेली टेकन, उसको डेली ले जाया जाता था, फॉर अ बाथ, नहलाने के लिए, इन अ रिवर, एक नदी में। ऑन द वे, और रास्ते में, there was a tailor shop, एक टेलर की शॉप आती थी। The elephant used to place his trunk, जो एलिफेंट था वो अपनी सूंड को रखा करता था। यूज्ड टू माने करता था, प्लेस माने रखना, रखा करता था नियर द टेलर, उस टेलर के पास, थ्रो ए विंडो, एक खिड़की के माध्यम से। The tailor gave him something or other to eat, वो टेलर उसको कुछ ना कुछ खाने के लिए देता था। वन डे, लेकिन एक दिन, tailor made a mischief, tailor ने एक मिसचीफ मतलब बुरा काम किया। The elephant put his trunk in, जैसे ही हाथी ने अपनी ट्रंक सूंड को इन अंदर रखा, एज वैसे ही, ही ऑलवेज डिड, वो हमेशा करता था, ऐसा वो हमेशा किया करता था हाथी। द, द टेलर दर्द के मारे चला गया।
Pricked his trunk with his needle. उस टेलर ने उसकी सूंड को प्रिक्ड कर दिया, चुभो दिया अपनी नीडल से, सुई से।
उसके बाद elephant went to the river, elephant नदी की तरफ गया। आफ्टर बाथिंग, और नहाने के बाद, he filled his trunk with mud and water, उसने अपनी सूंड को पानी और कीचड़ से भर लिया।
Elephant drew back his trunk, elephant ने अपनी सूंड को वापस लिया एंड वेंट अवे इन पेन, और वहाँ से दर्द।
When he passed by the tailor shop, और जब वो टेलर की दुकान के यहाँ से पास्ड मतलब गुजरा, he thrust his trunk into the tailor shop, उसने अपनी सूंड को टेलर की दुकान में घुसेड़ा, and poured the muddy water into the shop, और उस कीचड़ वाले पानी को दुकान के अंदर पाउड माने फैला दिया। All the new clothes were spoiled, उसके सारे नए कपड़े क्या हो गए, स्पॉइल्ड हो गए, बर्बाद हो गए। इसलिए इस, इस टाइटल इसका आता है, इसमें कहानी में शिक्षा मिली कि it was tit for tat, ये तो जैसे को तैसा था। उसने उसके सुई चुभ हुई तो उसने उसको का सारे कपड़े गंदे कर दिए, जैसे को तैसा। तो आपको ये कहानी समझ में आई, मिसचीफ हर्ट्स, बुरे काम नुकसान पहुंचाते हैं। अगर आपने कोई बुरा काम किया तो आपके साथ भी वैसा ही होने वाला है। इसीलिए लास्ट में हमको इस कहानी से शिक्षा मिली कि टिट फॉर टेट, जैसे को तैसा, बुरे काम का नतीजा भी बुरा होता है। चलिए स्टोरी नंबर थर्ड देखते हैं।
स्टोरी नंबर थर्ड में आपको दिख रहा होगा एक राजा हैं और सामने तीन लड़के खड़े हुए हैं। तो एक्चुअल में एक राजा के तीन लड़के होते हैं। A king had three sons, एक राजा के तीन लड़के होते हैं। But the king was not happy, लेकिन राजा खुश नहीं था। एज क्योंकि his sons were always quarrelling, क्योंकि उसके लड़के हमेशा क्वेरलिंग यानी झगड़ते रहते थे, अमंग देमसेल्व्स, अमंग माने बीच में, स्वयं के बीच में। वन डे, एक दिन, the king brought a bundle of sticks, एक दिन एक राजा एक बंडल लेके आया लकड़ियों का, and asked his sons to break it, और अपने लड़कों से कहा कि इसको तोड़ो, बंडल को पूरे को। Each of them tried his best but could not break it, प्रत्येक ने बढ़िया ट्राई किया, खूब प्रयास किया, लेकिन वो उसको ब्रेक नहीं कर सके, तोड़ नहीं सके। Then the king untied the bundle, उसके बाद राजा ने उस बंडल को अनटाइड खोल दिया। पहले वो बंधा हुआ था एक साथ, फिर खोल दिया। And asked his sons to break the stick separately, अब अपने लड़कों से बोला कि आप इनको अलग अलग तोड़िए। They broke the sticks very easily, तो उन्होंने उस स्टिक्स को बड़े ही इजीली तोड़ दिया। द किंग टोल्ड देम, तब राजा ने उनसे कहा कि none of them could break the sticks when they were tied together, कि तुम में से कोई भी इन स्टिक्स को तोड़ नहीं सका जब तक वे एक साथ बंधी थी। But when they were untied, लेकिन जैसे ही उनको छोड़ा गया, जो खुली बंधी हुई थी खोला गया, दे वर ब्रोकन इजीली, उनको आसानी से तोड़ दिया गया। तो रिमेंबर, याद रखिए कि unity we stand, united we stand, अगर हम एक हैं तो हम खड़े हैं, एक साथ हैं तो हमें ताकत है। डिवाइडेड वी फॉल, और अगर हम डिवाइड हो गए, अलग-अलग हो गए, तो हम गिर जाएँगे, हम मर जाएँगे। Real strength lies in unity, वास्तविक जो ताकत है वो एकता में होती है। राजा ने ये क्यों किया? क्योंकि उसके तीनों लड़के अलग-अलग रहते थे और राजा चाहता था कि मेरे तीनों लड़के एक साथ रहें, यूनिटी में रहें, जिससे उनके पास ताकत रहेगी, स्ट्रेंथ रहेगी। इसलिए कहा गया है कि यूनाइटेड वी स्टैंड, एक साथ रहते हैं तो हम खड़े रहते हैं, एंड डिवाइडेड वी फॉल, और अगर हम बट जाते हैं तो हम गिर जाते हैं। Real strength lies in unity, वास्तविक ताकत एकता में होती है। किसमें होती है? एकता में। तो अगर आपको ये तीनों स्टोरी अच्छी लगी हो, जो कि MP board class 10th के अकॉर्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, जिससे कि मैं अगली पिक्चर आपके लिए ला सकूं। धन्यवाद।